अगर आप th14 हो 5500 कप्स के पास जाना है तो आप इजीली इस वाले base को यूज करके एक या दो वीक में जा सकते हो।
Over the edge, feel like I'm floating through the air.
तो हेलो गाइस, सभी का स्वागत है एक और नई वीडियो पे। एंड गाइस, अगर आप चैनल पे नहीं हो तो subscribe वाला बटन आपको नीचे दिख ही रहा होगा, तो subscribe जरूर यहाँ पे दबा दीजिएगा। तो आज की वीडियो हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं एक और th14 के ओपी से base से सभी रिप्लेज आपको दिखाने वाले हैं, सभी के ओवरव्यूज और सभी के यहाँ पे रिव्यूज वगैरह सभी चीजें हम base के रिलेटेड देने वाले हैं। अगर आपको base अच्छा लगा तो आप उसको जरूर कॉपी करिएगा। 5500 तक इजीली जा सकते हैं उस वाले base से। जैसे कि आज मैं यहाँ पे इजीली चला जाऊंगा क्योंकि आप देख सकते हो अभी मेरे 2 अटैक्स बचे हुए हैं और मैं इजीली शायद यहाँ पे आज 5500 यहाँ पे क्रॉस कर लूंगा, बट let's see. और आप भी इस वाले base से इजीली 5500 तक जा सकते हैं। और आज इसमें अभी जो मैंने यूज किया था अभी तक इस पे कोई भी ट्रिपल नहीं हुआ, तो प्लीज आप भी इस वाले base को यूज करिए। और जैसा कि मैं आपको बता देता हूँ कि गिव अवे यहाँ पे स्टार्ट हो चुके हैं, तो यहाँ पे coc में होंगे 4 गिव अवेज जो कि होने वाले 100 रुपीज के गूगल रिडीम कार्ड। तो अगर आपको इनको विन करना है तो जल्दी से मेरे डिस्कॉर्ड में भी ज्वाइन हो जाना कि कैसे इनको विन करना है, सभी चीजें मैं आपको बता दूंगा। सो let's see, start करते हैं आज की वीडियो। एंड अभी यहाँ पे सबसे पहले एक बार base का ओवरलुक देख लेते हैं, फिर उसके सभी के यहाँ पे रिप्लेस वगैरह सभी चीजें हम यहाँ पे देखने वाले हैं। तो चलिए अभी देखते हैं base का ओवरलुक। सो गाइस, ये है यहाँ पे base. Base आप यहाँ पे देख सकते हो। कोर में यहाँ पे एक मल्टी इन्फर्नो रखा गया है। ईगल की पोजीशन आप देख सकते हो, स्कैटर शॉट्स की आप पोजीशन देख सकते हो। जल्दी से ये वाला स्कैटर शॉट तो जल्दी से यहाँ पे टेक डाउन नहीं हो पाएगा क्योंकि यहाँ पे आप देख लीजिए दो दो लेयर से यहाँ पे स्कैटर शॉट को प्रोटेक्ट कर रखा है, जिससे कि किंग इसको इतना इजीली यहाँ पे टेक डाउन ना कर पाए। और दूसरा स्कैटर शॉट की आप पोजीशन यहाँ पे देख सकते हो। कोर में एक मल्टी इन्फर्नो है और टाउन हॉल और ईगल बिल्कुल बैक साइड पे है, दोनों अपनी साइड से। एंड काफी ओपी base है, इसको जरूर आप यहाँ पे यूज करिएगा। कितना अच्छा मुझे ये वाला base लगा और कल के दिन इसमें एक भी ट्रिपल नहीं हुआ है अभी तक। और अगर आपको इसको यूज करना है तो लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में मैं जरूर दे दूंगा। तो चलिए अभी देखते हैं इसके कुछ रिप्लेस। सो गाइज, ये यहाँ पे रिप्ले 1 आप देख सकते हो। यहाँ पे अर्थक्वेक्स यहाँ पे यूज किए गए थे, सुपर विजार्ड और येटीज से यहाँ पे अटैक किया गया है। काफी ओपी स्ट्रेटेजी है, पहले काफी ज्यादा यहाँ पे यूज होती थी, अब थोड़ा सा कम यूज होने लगी, बट अभी भी पूरी ओपी आप बोल सकते हो स्ट्रेटेजी है। तो देखते हैं अभी इस वाले अटैक को ये कैसे यहाँ पे एग्जीक्यूट करते हैं, क्या यहाँ से 3 स्टार हो पाएगा। लोग लॉन्चर का अभी तक इन्होंने यहाँ पे यूज नहीं किया, पता नहीं कहाँ से करेंगे, लोग लॉन्चर से क्या शिफ्ट हो जाएंगे। और अभी कोर में इनके कोई भी ट्रूप्स नहीं गए क्योंकि इन्होंने एक फनल यहाँ पे अच्छा से क्रिएट नहीं किया था, तो उस वजह से थोड़ा सा मेरे हिसाब से ट्रूप्स यहाँ पे गलत जा चुके हैं। सो let's see क्या ये अभी भी यहाँ पे 3 स्टार हो पाएगा या 2 स्टार हो पाएगा, जिसकी मुझे बिल्कुल भी यहाँ पे उम्मीद नहीं है। बट let's see, अभी यहाँ पे इन्होंने ब्लिम पे स्विच कर दिया है, बट देखते हैं ब्लिम क्या टाउन हॉल तक पहुंच पाएगी या नहीं पहुंच पाएगी। तो ब्लिम टाउन हॉल तक नहीं पहुंच पाई एंड प्लस इनके पास कोई स्पेल्स भी नहीं थी, तो टाउन हॉल भी यहाँ पे टेक डाउन नहीं होने वाला और ये वाला अटैक रह जाता है यहाँ पे 1 स्टार। तो चलिए अभी देखते हैं एक और रिप्ले।
तो अटैक यहाँ पे base पे हो रहा है और हाइब्रिड का डिफेंस हम कैसे यहाँ पे भूल सकते हैं। तो हाइब्रिड अटैक स्ट्रेटेजी यहाँ पे यूज की गई है। तो देखते हैं अपने अटैक को ये कैसे एग्जीक्यूट करते हैं और क्या यहाँ से ये ट्रिपल हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। क्वीन का यहाँ पे यूज कर लिया स्टार्टिंग में, देखते हैं कैसे ये फनल यहाँ पे क्रिएट करते हैं। क्या क्वीन से यहाँ पे टाउन हॉल को सिक्योर करना चाहते हैं या क्या चीज यहाँ से निकालने वाले हैं। चलो एक अच्छा सा फनल अभी तक इन्होंने क्रिएट कर चुके हैं। यहाँ पे टाउन हॉल के साइड तो ये नहीं जाने वाले, बट यहाँ पे अब इसकी क्वीन को काफी ज्यादा प्रॉब्लम आने वाली है क्योंकि मेरी सीसी में से थोड़ा सा अच्छे वाली सीसी यहाँ पे निकली थी और एयर डिफेंस भी यहाँ पे हीलर्स को शूट कर रहा था, तो इनको यहाँ पे यूज करनी पड़ी अपनी आरसी। सो let's see क्या ये अभी भी यहाँ पे टाउन हॉल टेक डाउन कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। ओके चलो टाउन हॉल अभी तक यहाँ पे टेक डाउन नहीं हुआ तो इनको काफी अब प्रॉब्लम आने वाली है। वार्डन की एबिलिटी भी अभी तक इन्होंने यहाँ पे यूज नहीं की है। सो let's see कितनी परसेंटेज ये यहाँ पे गेन करने वाले हैं और अभी भी इनके पास यहाँ पे किंग की एबिलिटी जो फाइनली इन्होंने यहाँ पे यूज कर ली। और ये वाला अटैक भी ज्यादा एक हाई परसेंटेज अटैक नहीं होने वाला। बाय मिस्टेक ये टू स्टार हुआ, मुझे नहीं लग रहा था ये टू स्टार भी होने वाला था, बट ये टू स्टार चलो फाइनली हो गया। काफी अच्छा base है, आप सभी इसको यूज करो। तो चलिए अभी देखते हैं एक और नेक्स्ट स्ट्रेटेजी। सो इस बार यहाँ पे अटैक हुआ फ्लाईब्रिड आर्मी से। आर्मी कंपोजिशन तो आप देख ही सकते हो, यहाँ पे चार रेजेस यहाँ पे यूज की है, दो फ्रेजेस अपनी और तीन फ्रेजेस यहाँ पे सीसी में यूज की गई है। ओके स्टार्टिंग में ये टाउन हॉल यहाँ पे सिक्योर करना चाहते हैं, जिनका इनको यहाँ पे एक रेज का यूज करना पड़ गया। मुझे नहीं लगता था ये रेज यहाँ पे यूज करना चाहते हैं। और देखते हैं क्या यहाँ से ईगल को ये टेक डाउन कर पाएंगे अपने किंग से और यहाँ पे अपने यैक से, जो कि मुझे बिल्कुल भी यहाँ पे नहीं लगने वाला। बट let's see क्या होता है, क्या किंग यहाँ पे टेक डाउन कर पाएगा? नहीं, किंग यहाँ पे टेक डाउन नहीं करने वाला। और आरसी का भी इन्होंने थोड़ा सा मेरे हिसाब से गलत यहाँ पे यूज किया। क्वीन की एबिलिटी भी यहाँ पे यूज हो चुकी है, तो मुझे नहीं लगता ये वाला अटैक भी कोई ज्यादा हाई परसेंटेज अटैक यहाँ पे जाने वाला है। बट let's see क्या होता है, अभी देखते हैं। अभी काफी चीजें यहाँ पे base में बची हुई हैं। तो अभी यहाँ पे कोर का चलो मल्टी इन्फर्नो यहाँ पे टेक डाउन हो गया, बट अभी भी काफी चीजें अभी यहाँ पे base में बच रही है, जो कि यहाँ पे मुझे नहीं लगता ट्रिपल कर पाएंगे इस base को। और आप देख सकते हो सिर्फ ड्रैगन्स अभी यहाँ पे बचे हुए हैं और मुझे लगता है ये वाला अटैक सिर्फ सिक्सटीज में रह जाएगा, मैक्सिमम टू मैक्सिमम सेवेंटीज में जाने वाला है, बट मुझे सिक्सटीज में ही लग रहा है, जो कि सिक्सटीज में आके ही ये वाला अटैक फेल हो जाएगा। तो चलिए अभी देखते हैं एक और रिप्ले। तो चलिए देखते हैं अभी एक और न्यू स्ट्रेटेजी, बिल्कुल ओपी स्ट्रेटेजी लगती है मुझे जब बंदे इसको यूज करते हैं। बट इसमें सबसे मेन क्या होता है, आपको एक अच्छी वैल्यू चाहिए होती है। अगर आप अच्छी वैल्यू और एक फनल क्रिएट ना कर पाए तो आपका अटैक यहाँ पे जरूर फेल होगा। तो चलिए अभी देखते हैं ये वाला अटैक कितनी परसेंटेज यहाँ पे टेक डाउन कर पाएगा। थ्री स्टार तो नहीं होने वाला फॉर श्योर, बट देखते हैं कितनी परसेंटेज ये सेवेंटीज में जाएगा या एटीज में जाएगा या कितनी परसेंटेज ये यहाँ पे निकालने वाला है। सो let's see, अभी तक यहाँ पे वार्डन का यूज नहीं किया, तो देखते हैं वार्डन अभी क्यों ये यहाँ पे यूज नहीं कर रहे। चलो फाइनली इन्होंने सभी अपने बॉलर्स वगैरह सभी यहाँ पे ड्रॉप कर दिए।
तो ओके चलो वार्डन का भी चलो फाइनली यहाँ पे यूज हो चुका है। सो लेट्स सी क्या यहाँ पे वार्डन चलो टाउन हॉल बड़ी मुश्किल से यहाँ पे टेक डाउन कर पाएगा, बट अभी भी एक इतनी अच्छी वैल्यू यहाँ पे इनको नहीं मिलने वाली और ये वाला अटैक भी यहाँ पे फेल होने वाला है। क्या ये यहाँ से 2 स्टार भी हो पाएगा, क्या लगता है सभी को? चलो फाइनली ये 2 स्टार हो गया, बट वही है ना 3 स्टार तो नहीं हुआ और एक लो परसेंटेज अटैक भी यहाँ पे आ चुका है। तो ये वाला base यार काफी ओपी है। एक लास्ट स्ट्रेटेजी यहाँ पे देख लेते हैं, उसके बाद यहाँ पे आपको एंड करके आपको कुछ बातें बताएंगे। तो एक और लास्ट स्ट्रेटेजी यहाँ पे देख लेते हैं। सो, इस बार यहाँ पे आप देख सकते हो इस बार फिर से यहाँ पे यूज किए गई है फ्लाईब्रेड आर्मी, बट अब इस बार यहाँ पे लाइटनिंग स्पेल्स का भी यूज किया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हो रेज स्पेल्स भी ज्यादा यहाँ पे यूज नहीं की गई है। सो लेट्स सी क्या ये वाला अटैक यहाँ से ट्रिपल हो पाएगा। ये वाला अटैक एक हाई परसेंटेज अटैक था, बट ये भी यहाँ पे 3 स्टार नहीं हुआ था। तो चलो ब्लेम तो टाउन हॉल तक इजीली पहुंच के टाउन हॉल को टेक डाउन कर लेगी, बट ये वाला अटैक भी यहाँ पे नहीं हो पाएगा 3 स्टार, क्योंकि base में भी सभी कुछ यहाँ पे बचे हुए हैं और बस यहाँ पे अभी 2 हीरोज की एबिलिटी बची हुई है। तो देखते हैं उसको ये कैसे यहाँ पे यूज करने वाले हैं और क्या ये वाला base यहाँ से ट्रिपल हो पाएगा। तो ये वाला अटैक भी यहाँ पे ट्रिपल नहीं होने वाला, क्योंकि सिर्फ यहाँ पे क्वीन बची हुई है और क्वीन के पास एबिलिटी है, तो इसलिए वो एक थोड़ी सी हाई वैल्यू यहाँ से निकाल के ले जाएगी, बट 3 स्टार तो ये वाला अटैक भी यहाँ पे नहीं होने वाला। सो लेट्स सी शायद ये वाला अटैक यहाँ पे नाइंटीज़ में जाता है, नाइंटीज़ से ज्यादा तो ये वाला अटैक भी यहाँ पे नहीं जाने वाला। और 95 ये वाला अटैक होता है, 96 बस 3 स्टार तो फिर भी नहीं होता, क्योंकि अभी भी यहाँ पे एक सिंगल इन्फर्नो बचा हुआ है जो कि यहाँ पे क्वीन को इजिली टेक डाउन कर सकता था। तो गाइज अगर आप th14 हो 5500 कप्स के पास जाना है तो आप इजीली इस वाले base को यूज करके 1 या 2 वीक में जा सकते हो। प्लस गिव अवेज की वीडियो अब यहाँ पे आ चुकी है, पार्टिसिपेशन कैसे करना है वो सभी चीजें मैं आपको बता दूंगा और क्या-क्या आपको मिलने वाला है वो मैंने इस वीडियो में बता दिया है। तो जरूर एक बार पूरी वीडियो को यहाँ पे जरूर देखना और चैनल को subscribe नहीं किया और LIKE नहीं किया तो subscribe और LIKE वाला बटन जल्दी से यहाँ पे दबा दीजिए। और देखो डिस्कॉर्ड के थ्रू यहाँ पे गिव अवे होगे तो प्लीज डिस्कॉर्ड भी यहाँ पे ज्वाइन कर लेना। और थोड़ी सी देर में लाइव स्ट्रीमिंग भी यहाँ पे होने वाली है, तो लाइव स्ट्रीमिंग पे भी सभी आ जाना। तो आज की वीडियो गाइज यहीं पे ही करते हैं एंड, और मिलते हैं यहाँ पे नेक्स्ट वीडियो में और किसी th14 या किसी और बेसिस की वीडियो में। और यहाँ पे अभी मैं सुपर बॉलर्स की अटैक स्ट्रेटेजी भी लेके आ रहा हूँ, तो वो चीजें मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं यहाँ पे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.